अभी हाल ही में न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा और के वी विश्वनाथन को उच्चतम न्यायालय यानी कि supreme court में न्यायाधीश की शपथ दिलाई गई है। और ये शपथ दिलाई किसने है? हमारे जो मुख्य न्यायाधीश है डी वाई चंद्रचूड़ साहब हैं, उनके द्वारा शपथ दिलाई गई है। और आप देख रहे हैं कि न्यायाधीशों की नियुक्ति को लेकर, कॉलेजियम व्यवस्था को लेकर हमारी सरकार और न्याय न्यायालय के बीच, supreme court के बीच काफी तकरार भी चली है। तो supreme court के बारे में हमारा संविधान क्या कहता है, कब इसकी स्थापना की गई है और इसके बारे में इस तरह की जो सामान्य जानकारी है और न्यायाधीशों की नियुक्ति किस तरह से होती है, जो आप देख तीन केस जजेस केस हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। और मुझे जहां तक लगता है कि अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी करें या फिर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी करें, वन डे एग्जाम की तैयारी करें, तो इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना बनी रहेगी। ठीक है, और दिल्ली में आप लोग देखते हैं हमारा क्या है, supreme court है और एक संवैधानिक संस्था है। संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उसकी स्थापना की बात की गई है। supreme court की स्थापना की बात किस में की गई है? अनुच्छेद 124 में। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, ये आप लोग याद रखिएगा। और जो आप देखेंगे कि न्यायाधीशों की स्वीकृति संख्या है ना 34, अब वो पूरी हो चुकी है इन दो न्यायाधीशों की नियुक्ति के बाद। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की अगर हम लोग बात करें, प्रक्रिया की बात करें, तो इसमें आप देखेंगे कि मूल रूप से संविधान सर्वोच्च न्यायालय में 8 न्यायाधीश थे जब हमारा संविधान लागू हुआ। जब आप देखिए supreme court की स्थापना हुई तो उस समय हमारे supreme court में, सर्वोच्च न्यायालय में 8 न्यायाधीश थे। एक तो आप देखिए मुख्य न्यायाधीश था और 7 अन्य न्यायाधीश थे। और संसद ने, हमारी संसद यानी कि आप देखिए संसद का भाग आपकी राज्यसभा होता है, लोकसभा होता है और राष्ट्रपति होता है। संसद ने समय के साथ न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की है। आपसे हो सकता है कि डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ ले कि supreme court में न्यायाधीशों की नियुक्ति की शक्ति किसके पास है, संख्या में वृद्धि करने की। सर्वोच्च न्यायालय में, उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि यानी बढ़ोतरी करने की शक्ति किसके पास है? संसद के पास है। और सर्वोच्च न्यायालय में वर्तमान में 34 न्यायाधीश हैं, एक तो आपका मुख्य न्यायाधीश है और 33 अन्य न्यायाधीश आपको देखने को मिलेंगे। supreme court के पहले न्यायाधीश कौन थे, ये आप लोग बताइएगा। न्यायाधीशों के रूप में अगर नियुक्ति के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए, तो संविधान का अनुच्छेद 123(3 के अनुसार एक व्यक्ति को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जा सकता है यदि वह वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए।
एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम पांच साल या फिर लगातार दो ऐसे न्यायालयों में सेवा की हो उसने। और वैकल्पिक रूप से आप देखेंगे कम से कम दस वर्षों के लिए एक उच्च न्यायालय का अधिवक्ता रहा हो या फिर कुल मिलाकर दो या दो से अधिक विभिन्न न्यायालयों में अधिवक्ता रहा हो। राष्ट्रपति की राय में एक प्रतिष्ठित न्यायविद होना चाहिए। इस ऐसे व्यक्ति को भी आप देखेंगे न्यायाधीश बनाया जा सकता है। अगर हम नियुक्ति की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 124 के खंड दो के अंतर्गत की जाती है। या आप देखिए राष्ट्रपति अगर आपसे डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ लेता है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति साहब करते हैं अनुच्छेद 124 के खंड दो के तहत। और राष्ट्रपति सूचित नियुक्ति करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के साथ परामर्श करता है। और जो कॉलेजियम व्यवस्था है ना, वो आप देखिए नाम सुझाव भेजती है सरकार के पास और सरकार आप देखते हैं उनमें से नाम तय करती है और आपका राष्ट्रपति उनकी नियुक्ति कर देता है। इनकी अगर हम लोग शपथ की बात करें तो प्रत्येक नियुक्त न्यायाधीश को राष्ट्रपति या इस कार्य के लिए नियुक्त व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी होती है, उस पर हस्ताक्षर करने होते हैं। शपथ में भारत के संविधान, संप्रभुता, अखंडता को बनाए रखने तथा भय या पक्षपात के बिना कर्तव्यों का पालन करने की प्रतिबद्धता शामिल होती है। और कार्यालय उनके निष्कासन की बात करें तो संविधान में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कोई निर्धारित न्यूनतम समय सीमा तय नहीं की गई है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की आयु तक पद पर बना रहता है। जब तक उसकी पैंसठ साल की उम्र नहीं हो जाती है तब तक वो बना रह सकता है। हालांकि एक न्यायाधीश राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देकर पैंसठ वर्ष की आयु से पूर्व भी इस्तीफा दे सकता है। अब आपको नहीं रहना है, न्यायाधीश नहीं बना रहना है, हटना है, तो आप कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं राष्ट्रपति साहब को। अगर हम लोग इनके वेतन और भत्ते की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की वेतन, भत्ते एवं विशेषाधिकार, अवकाश और पेंशन संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की वेतन, पेंशन और भत्ते भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। किस पर? भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। और सेवानिवृत्ति के बाद प्रतिबंध की बात करें, यानी कि अब आप देखिए हट चुके हैं पद से, तो कहां ये क्या कर सकते हैं। सेवानिवृत्ति के बाद सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को भारत में किसी भी अदालत में कानून का अभ्यास करने या किसी भी सरकारी प्राधिकरण के समक्ष वकालत करने से प्रतिबंधित किया जा सकता है, किया जाता है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 128 के अनुसार भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी सेवानिवृत्त न्यायाधीश को भारत के राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में बैठने और कार्य करने के लिए वापस बुलाया जा सकता है।
इनके निष्कासन की बात करें, हटाने की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को राष्ट्रपति के आदेश से ही पद से हटाया जा सकता है और जिसे पद से हटाने की प्रक्रिया के लिए संसद के प्रत्येक सदन द्वारा संबोधित करने की आवश्यकता होती है और जिसे विशेष बहुमत द्वारा समर्थित किया जाता है, यानी उस सदन की कुल सदस्यों का सदस्यता का बहुमत और उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों की कम से कम दो तिहाई बहुमत तिहाई बहुमत द्वारा किया जा किया जा सकता है। और निष्कासन के आधार पर आप देखिए किस आधार पर होगा, दुर्व्यवहार या अक्षमता भी सम्मिलित होते हैं इसमें। और संसद के पास आप देखिए अभिभाषण प्रस्तुत करने और किसी न्यायाधीश को के दुर्व्यवहार या अक्षमता की जांच करने और उसे सिद्ध करने की प्रक्रिया को विनियमित करने का अधिकार होता है। एक बार नियुक्त होने के बाद न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की आयु तक सेवा करते हैं और उनके कार्यकाल की अवधि में सिद्ध कदाचार या अक्षमता को छोड़कर उन्हें हटाया नहीं जा सकता है। और न्यायिक नियुक्ति के लिए कॉलेजियम प्रणाली की बात करें तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम प्रणाली के माध्यम से होती है और कॉलेजियम जिसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय के चार वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल होते हैं और न्यायाधीशों की नियुक्ति, पदोन्नति, स्थानांतरण पर आप देखिए निर्णय लेते हैं। और भारतीय संविधान में कॉलेजियम शब्द का उल्लेख नहीं है, लेकिन न्यायिक घोषणाओं के माध्यम से स्थापित किया गया है, याद रखिएगा। ये हो सकता है डायरेक्ट ही पूछ ले क्वेश्चंस कि भारत के संविधान में कॉलेजियम शब्द का उल्लेख है, बिल्कुल नहीं है। कॉलेजियम प्रणाली के विकास की बात करें तो प्रथम न्यायाधीश मामला ये 1981 का है और इसने यह निर्धारित किया कि न्यायिक नियुक्तियों और तबादलों पर भारत के मुख्य न्यायाधीश के सुझाव की प्रधानता को ठोस कारणों के चलते अस्वीकार किया जा सकता है। आप समझ रहे हैं, अस्वीकार मना किया जा सकता है। और इस निर्णय ने अगले 12 वर्षों के लिए न्यायिक नियुक्तियों में न्यायपालिका पर कार्यपालिका की प्रधानता स्थापित कर दी थी। फिर दूसरा न्याय न्यायाधीश मामला आता है उन्नीस सौ तिरानवे में और सर्वोच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट करते हुए कॉलेजियम प्रणाली की शुरुआत के लिए की परामर्श का अर्थ वास्तव में सहमति है, ये बताया था। अगर परामर्श कोई दे रहा है तो उसमें सहमति ही समझिए। और इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने आगे कहा कि सीजीआई सीजेआई की व्यक्तिगत राय नहीं होगी, बल्कि सर्वोच्च न्यायालय के दो वरिष्ठतम न्यायाधीशों के परामर्श से ली गई एक संस्थागत राय होगी। फिर आप देखें तीसरा आपका न्यायाधीश मामला आता है उन्नीस सौ अंठानवे की बात है और राष्ट्रपति द्वारा जारी एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस अनुच्छेद 143 के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने पांच सदस्यीय निकाय के रूप में कॉलेजियम का विस्तार किया, जिसमें आप देखिए सीजीआई यानी कि मुख्य न्यायाधीश और उनके चार वरिष्ठतम सहयोगी शामिल होते हैं। ये आप देखिए चौथा न्यायाधीश मामला, ये आप देखेंगे 2015 की बात है और इसमें आप देखेंगे कि क्या हुआ, निन्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2014 की और एवं राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग अधिनियम 2014 ने राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग नामक एक नए निकाय के साथ सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम प्रणाली को बदल दिया। और हालाँकि वर्ष 2015 में सर्वोच्च न्यायालय ने निन्यानवे संविधान संशोधन के साथ साथ एनजेसी अधिनियम को असंवैधानिक और चौथे न्यायाधीश के मामले में शून्य घोषित कर दिया था। और नतीजतन आप देखिए पहले की कॉलेजियम प्रणाली फिर से सक्रिय हो गई। तीसरे नंबर की जो तीसरा न्याय न्यायाधीश मामला है ना जो, इसमें आप देखिए एक मुख्य न्यायाधीश और चार वरिष्ठतम सहयोगी शामिल रहेंगे। उस कॉलेजियम को ही अभी भी मान्यता है, वही तय करती है आप देखिए न्यायाधीशों की नियुक्ति। चौथा जो न्यायाधीश मामला था वो आप देखिए रद्द हो चुका था, निन्यानवेवां संविधान संशोधन भी रद्द कर दिया गया था। सरकार चाहती है कि हमें शामिल किया जाए, लेकिन आप देखिए कि supreme court इस पर मना ही करता रहता है और बहुत सारे लोग इसके पक्ष में भी है और कहते हैं कि अगर आप देखिए सरकार का हाथ हो गया नियुक्तियों में तो आप देखिए supreme court की निष्पक्षता पर भी सवाल खड़े होने लगेंगे। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि न्यायाधीशों की नियुक्ति न्यायाधीश कर रहे हैं, तो इसमें भी भ्रष्टाचार की बात करते रहते हैं। अपने अपने आंकड़े रहते हैं, अपने अपने तर्क रहते हैं, वितर्क भी रहते हैं। तो इतनी जामा एक जानकारी अपने पास जरूर रखा करिएगा, ठीक है। और कोई आपका सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं, ज़रूर बताइएगा।